Hello everyone, welcome to the Ashish motohub. आज बात करने वाले हैं Mahindra XUV300 के बारे में, जो अपने सेगमेंट की five star safety rated sub compact SUV car है, जिसका स्टार्टिंग प्राइस मात्र आठ लाख इकतालीस हज़ार एक्स शोरूम से लेकर टॉप जाता है चौदह लाख साठ हज़ार एक्स शोरूम तक। और अभी आपके सामने खड़ा इसका second top W eight variant diesel के साथ है, तो यहाँ पे आपको डीजल वेरिएंट में सनरूफ भी ऑफर की जाती है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, Features, then price के बारे में। तो कलर ऑप्शन की बात की जाए तो XUV300 में आपको white, aquamarine, red rage, Napoli black, desert silver, blazing bronze, बहुत सारे आपको कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वेरिएंट्स की बात की जाए तो W8 के अलावा सबसे best W4, W6, W8 और W8 option, ये चार वेरिएंट्स यहाँ पे ऑफर किए गए हैं। मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही तरह के ऑप्शन के साथ आती है XUV300, लेकिन W8 में सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन ही देखने को मिल जाता है। इंजन स्पेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको तीन तरह के इंजन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। 1.2 लीटर का पेट्रोल, 1.5 लीटर का डीजल और 1.2 लीटर का M stallion T G D I petrol engine. और अभी आप देख रहे हैं 1.5 लीटर डीजल को 115 bhp की पावर और 300 Nm का टॉर्क निकालता है। माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में 16 से 17 और डीजल में 19 से 20 किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज देखने को मिल जाएगा। अब चलिए बात करते हैं इसके की की। तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी, लॉक अनलॉक बूट खोलने का बटन, यहाँ पे आपको फ्लिप की दी जा रही है और पीछे आपको महिंद्रा की न्यू ब्रांडिंग, महिंद्रा का न्यू लोगो देखने को मिल जाएगा। जो दूसरी वाली की है वो आपको सेम यहाँ पे स्मार्ट की ऑफर की जाती है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे आपको क्या कुछ Features मिलेंगे। तो सेंटर में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो देखने को मिलता है। ग्रिल की बात की जाए तो क्रोम एलिमेंट्स के साथ आपको पूरी ग्रिल ऑफर की जाती है, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही है। हेडलैम्प्स की बात करें तो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स हैं, प्रोजेक्टर हैं, बगल में आपको हाई बीम के लिए हेलोजन बाउल देखने को मिल जाएगा। डीआरएस की प्लेसमेंट आपको ऊपर से नीचे तक देखने को मिलती है, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट यहाँ पे दी जा रही है। लेकिन आपको कोई फॉग लैम्प्स नहीं मिलते W8 में। जब आप W8 ऑप्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आप यहाँ पे एज अ एसेसरीज इंस्टॉल करवा सकते हो। जब सामने बैठ के देखोगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेस नजर आएगा। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 180 मिलीमीटर का, जिससे कि आपको खराब रास्तों में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। बोनट एरिया की बात की जाए तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस देखने को मिल जाती है इसके बोनट के ऊपर। एंड इसके जो वाइपर्स हैं वो आपको मिलते हैं रेन सेंसिंग वाइपर्स, बरसात होने पे अपने आप एक्टिव हो जाते हैं। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सनरूफ, रूफ रेल्स और पीछे आपको दिए गए पावर एंटीना। अगर आप W8 पेट्रोल में लेंगे तो वहाँ पे आपको सनरूफ ऑफर नहीं की जाती है। ये तो गई फ्रंट प्रोफाइल की बात। अब आ जाते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से भी देख लीजिए, काफ़ी बढ़िया से आपको लुक्स मिलते हैं। सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको मिल रही है 5 स्टार की Safety रेटिंग। डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ इक्कीस एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ सत्ताईस एम एम आपको यहाँ पे हाइट देखने को मिल जाएगी। 16 इंच के आपको एलॉय मिलते हैं महिंद्रा की ब्रांडिंग के साथ में। इतना कुछ आपको सस्पेंशन का ट्रैवल, एलॉय व्हील्स, महिंद्रा की ब्रांडिंग, दो सौ पाँच पैंसठ आठ सोलह का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाएगा। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलते हैं। बॉडी कलर्ड आउटसाइड मिरर्स हैं जो electrically adjustable and electrically foldable हैं एंड टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाती है। गाड़ी की व्हील बेस की बात की जाए तो 2600 mm का है, जिसकी वजह से स्पेस आपको काफी बढ़िया सा मिलने वाला है इसके कैबिन के अंदर। मैट ब्लैक फिनिश में इसका ये बी पिलर। रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, सनरूफ और पीछे आपको दिया गया पावर एंटीना।
और XUV300 में आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिलती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, एंड ब्रेकिंग काफ़ी इंप्रूव हो जाती है। ऊपर आपको मिलता है फ्यूल फिलर कैप। कैपेसिटी की बात की जाए तो बयालीस लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। पेट्रोल डीजल आप यहीं से डलवाएंगे। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से भी देख लीजिए काफ़ी अच्छे से लुक्स मिलेंगे। एंड ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प, यहाँ पे आपको पावर एंटीना, रूफ रेल्स, यहाँ पे आपको डीफॉगर, वाइपर, सारे Features मिलने वाले हैं बिकॉज ये इसका सेकंड टॉप वेरिएंट है। यहाँ पे आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, इधर आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट। अब बात करते हैं इसके टेल लैम्प्स की, जो आपको मिलते हैं एलईडी में। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाएगी। एंड उसी के नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको डब्ल्यू एट की बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे बम्पर में आपको रिफ्लेक्टर्स, दो reverse parking sensors and right side की बात की जाए तो यहाँ पे आपको XUV300 की बैजिंग देखने को मिलती है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलता है आपको मैग्नेटिक बटन इसको ओपन करने के लिए। स्पेस की बात की जाए तो इसके अंदर आपको दो सौ उनसठ लीटर का बूट स्पेस दिया गया है। कोई भी पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती डब्ल्यू एट वेरिएंट में, आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं। नीचे काफ़ी अच्छा सा स्पेस, यहाँ पे आपको मिलेगा स्पेयर व्हील जो कि यहाँ पे रखा हुआ है। टूल किट वगैरह सब कुछ यहीं पे देखने को मिल जाती है। एंड ऊपर की बात की जाए तो देखेंगे सिक्सटी फोर्टी सीट्स हैं। इन सीट्स को यहाँ से आप फोल्ड कर सकते हैं। दो हेडरेस्ट मिलेंगे जिनको आप एडजस्ट कर सकते हैं, एडजस्टेबल हैं। फैब्रिक की सीट्स आपको यहाँ पे मिलती हैं। ये फ्रंट डैशबोर्ड का व्यू जिसको हम आगे भी आगे कवर करने वाले हैं। अब चलिए इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स की तरफ। वहाँ पे बैठ के देखते हैं कितना क्या स्पेस, क्या कुछ आपको सीटिंग कंफर्ट मिलता है। तो ये इसके body colour door handles, door pads की बात की जाए तो वो आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। देखेंगे ब्लैक फिनिश और यहाँ पे आपको लाइट फिनिश, यहाँ पे आपको डोर ओपनर, स्पीकर की प्लेसमेंट, पावर के कंट्रोल्स, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश, यहाँ पे आपको सॉफ्टेस्ट फिनिश, नीचे आपको काफ़ी बढ़िया सा स्पेस देखने को मिल जाएगा। रियर कैबिन स्पेस की बात की जाए तो इतना कुछ आपको लेग रूम एंड ऊपर आपको हेडरूम, यहाँ पे आपको दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे। फैब्रिक की सीट ऊपर आपको दी जा रही सनरूफ। अब चलिए अंदर बैठ के देखते हैं कितना क्या स्पेस आपको मिलता है बैठने के बाद। तो आगे की सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है, इतना कुछ आपको लेग रूम मिलेगा। हेडरूम काफ़ी अच्छा सा है, थाई सपोर्ट आपको काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे मिलता है। सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कोई रियर एसी वेंट्स नहीं मिलने वाले हैं। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे आपको grab handle, coat hook, adjustable headrest आपको मिलेंगे। यहाँ पे दो दो, कोई पार्सल ट्रे नहीं है, कोई आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलेगा। ऊपर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रीडिंग लाइट्स। अब बात करते हैं इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, जो आपको मिलता है डुअल टोन कलर में, काफी खूबसूरत सा लग रहा है देखने में। सामने आपको सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको दी जा रही सनरूफ, बिकॉज ये डब्ल्यू एट डीजल वेरिएंट है। स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स, और अभी आप देख रहे हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को, इसमें सिर्फ मैनुअल का ही ऑप्शन आता है। ऊपर जाएंगे या उसके नीचे वाले वेरिएंट्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको ऑटोमेटिक का ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा रिक्वेस्ट सेंसर, पैसिव एंट्री आपको मिलती है। डोर पैड की बात की जाए तो सेम आपको रियर की तरफ फ्रंट में मिलेगा डुअल टोन कलर में। ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे आपको डोर ओपनर, स्पीकर की प्लेसमेंट, पावर विंडो के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे देखेंगे आपको ओ आर वी एम के सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे काफ़ी अच्छा सा स्पेस।
फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ स्पेस देखने को मिलता है। आगे के दोनों हेडर जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे, फैब्रिक की सीट्स हैं, आप चाहें तो इसमें सीट कवर लगवा सकते हैं। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड, काफ़ी चौड़ी सीट्स हैं, थाई सपोर्ट आपको काफ़ी अच्छा सा मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं फैब्रिक की सीट्स हैं, यहाँ से हाइट, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर, ये इसके मैनुअल ए बी सी पेडल्स, यहाँ से आप अपना बोनट ओपन कर सकते हैं। ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन, हेडलाइट लेवलर, एसी के वेंट्स। आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं कितना क्या स्पेस और क्या कुछ आपको Features मिलने वाले हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको पूरा नज़ारा दिखने वाला है। अब चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं। तो यहाँ पे मिलती है आपको स्मार्ट की, आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाएगा इसके डैशबोर्ड में। अब चलिए इसको प्रेस करते हैं तो गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं आपको मिलेगा fully digital cluster and infotainment में भी आपको महिंद्रा राइज की बैजिंग देखने को मिल जाती है। क्लस्टर की बात की जाए तो लेफ्ट साइड आपको आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको दिया गया स्पीडोमीटर, बीच में आपको एमआईडी, काफ़ी बढ़िया कलर थीम यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एंड इसकी जो एमआईडी है आप फ्रंट डैशबोर्ड में दिए गए बटन से आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे, जो कि सेंटर कंसोल में आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे इसका बटन दिया गया है, यहीं से आप trip A, trip B, mileage, range, बाकी इसमें आपको टायर प्रेशर मॉनिटर सिस्टम भी मिलता है, उसकी इन्फॉर्मेशन भी आप यहीं से देख सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको स्टीयरिंग मोड्स जो कि नॉर्मल, स्पोर्ट्स एंड यहाँ पे आपको कंफर्ट, तीन तरह के मोड्स मिलते हैं इसके स्टीयरिंग में। ये तो गई क्लस्टर के बाद। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, जो आपको राउंड शेप में मिलने वाला है फुल लेदर फिनिश के साथ में। साइड में आपको मल्टीमीडिया और कॉल के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, इधर आपको क्रूज कंट्रोल के बटन देखने को मिल जाएंगे। एंड एडजस्टमेंट की बात की जाए तो इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोप का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ये तो गई एडजस्टमेंट की बात। यहाँ पे आपको रेन सेंसिंग वाइपर के कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको देखेंगे साइड में एसी के वेंट्स दिए जा रहे हैं एंड ये दिया गया है सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसके अंदर आपको फोर स्पीकर्स मिलते हैं। एंड इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले देखने को मिल जाएगा, ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है, बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे दी जा रही है। अगर इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा दिखाऊं तो ऐसे कुछ आपको पूरी क्लैरिटी यहाँ पे मिलती है इसके रिवर्स पार्किंग कैमरे में। प्रॉपर गाइडलाइंस यहाँ पे दी गई हैं। नीचे आपको हैजर्ड लाइट का स्विच, एमआईडी के बटन, स्टीयरिंग मोड्स के बटन, यहाँ पे आपको डुअल जोन एसी दिया जाता है, अपने दोनों साइड का टेम्परेचर अलग अलग सेट कर सकते हैं। नीचे आपको यूएसबी पोर्ट और ऑक्स का पोर्ट, ट्वेल्व का चार्जिंग आउटलेट, कुछ स्पेस, और ये इसका six speed manual transmission. W eight में सिर्फ मैनुअल का ही ऑप्शन है। यहाँ पे आपको मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर्स, ये इसका आर्मरेस्ट जो कि काफ़ी बड़े साइज में अच्छा खासा स्टोरेज आपको देखने को मिल जाएगा। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भी अच्छा खासा स्पेस दिया गया, काफ़ी डीप है ये। एंड ऊपर भी देखेंगे सेपरेट स्पेस देखने को मिल जाता है। एंड ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको manual day night I R V M, इधर आपको कोई भी मिरर नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको लाइट के कंट्रोल्स। को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिरर, कवर प्लस लाइट सब कुछ देखने को मिल जाएगा। सेंटर में देखेंगे आपको सनग्लास होल्डर और यहीं पे आपको सनरूफ का बटन देखने को मिलता है।
W8 पेट्रोल में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सनरूफ ऑफर नहीं की जाती, सिर्फ W8 diesel में ही देखने को मिलती है। विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है XUV300 के अंदर। एयरबैग्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको W8 में दो एयरबैग्स मिलते हैं। W8 ऑप्शन में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सिक्स एयरबैग देखने को मिल जाते हैं। ये तो हो गए पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके Safety Features और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, central locking, power door locks, child safety lock, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, electronic stability control, follow me headlamps, anti theft device, speed sensing, auto door lock, ISOFIX child seat mount और यहाँ पे आपको दिए गए दो एयरबैग्स। अब बात करते हैं मेन चीज़ इसकी प्राइसिंग की। तो अभी आप देख रहे हैं W8 diesel को तेरह लाख पाँच हज़ार एक्स शोरूम प्राइसेस का और पंद्रह लाख रुपए की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ती है। तो ये थी Mahindra XUV300 अपने सेगमेंट की five star safety rated sub compact SUV car. कैसे लेके आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।